अस्सलाम वालेकुम। आज की रेसिपी मैं बनाऊंगी Chicken Jalfrezi Handi. ये एक सिंपल और जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो चिकन को MARINATE करने के लिए INGREDIENTS में चाहिए Boneless Chicken आधा किलो। इसकी लेंथ वाइज में कटिंग कर लें, कम अज़ कम इतनी लंबाई में काटें क्योंकि चिकन पकने के बाद श्रिंक हो जाता है, इसलिए। अदरक और लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून, तीन से चार अदद ब्लेंड किए हुए टमाटर, दही two tablespoon, oil two tablespoon, नमक वन टीस्पून, कुटी लाल मिर्च वन टीस्पून, हल्दी हाफ टी स्पून, पिसा धनिया one teaspoon, Chicken Jalfrezi Masala one teaspoon, काली मिर्च वन टीस्पून। पहले तमाम अज्जा चिकन में डाल के एक घंटे के लिए रख दें ताकि ये MARINATE हो जाए और उतनी देर तक सब्जियां काट के फ्राई कर लें। एक लार्ज साइज़ का प्याज, दो भरी शिमला मिर्च, गाजरें तीन लार्ज साइज़ की, इन सब की जुलियन कटिंग कर लें और दो भरे टमाटर, इसको भी लंबाई में काट लें। काली मिर्च वन टीस्पून, दही टू टेबलस्पून, सिरका वन टीस्पून। एक बर्तन में थोड़ा सा Oil डाल के दो मिनट के लिए सब्जियां फ्राई कर लें। फिर दही, टमाटर, काली मिर्च और सिरका डाल के मिक्स करें और थोड़ी देर के बाद सब्जियों को प्लेट में निकाल लें और फिर चिकन डाल के फ्राई कर लें। चिकन को मीडियम फ्लेम पे ढक के रख दें ताकि अच्छी तरह गल जाए। ये देखें चिकन का पानी खुश्क हो गया। अब इसमें फ्राई की हुई सब्जियां डाल दें। यहाँ पे नमक टेस्ट करके देख लें, अगर कम लगे तो अपने टेस्ट के मुताबिक और ऐड कर लें। और लास्ट में पाँच से छः अदद ब्लेंड किए हुए टमाटर डालें और लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए पकाएं ताकि टमाटरों का पानी और कच्चापन ख़त्म हो जाए। पिसा garam masala हस्ब ज़रूरत और दो से तीन सब्ज़ मिर्च लंबाई में कटी हुई डाल के फ्लेम बंद कर दें। तो मज़ेदार Chicken Jalfrezi Handi रेडी है। चावलों के साथ सर्व करें। बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी है। आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक दें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन पर भी लाजमी क्लिक करें। अगर रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो लाइक करें और फर्दर शेयर करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।